हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ restaurant style, street style, crispy करारे चटपटे gobhi Manchurian की रेसिपी। बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में, बाहर से क्रिस्पी होते हैं और अंदर से सॉफ्ट होते हैं। इसे बनाना भी बहुत ही आसान है और गोभी का मौसम है और gobhi Manchurian ना बने ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो चलिए आज की इस मज़ेदार रेसिपी को शुरू करते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। gobhi Manchurian बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक गोभी लिया था, उसको इस तरीके से छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। अगर आप इसे वेट में देखेंगे तो ये लगभग 500 से 600 ग्राम के बीच में है। अब एक कंटेनर लेंगे, उसमें मैंने थोड़ा सा पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। उसमें हम डाल देंगे एक चम्मच नमक और इसे हम बॉईल होने देंगे। जैसे ये थोड़ा सा बॉईल हो जाएगा, हम इसमें एक एक करके सारे कटे हुए गोभी ऐड कर देंगे। इस तरीके से गोभी को थोड़ा सा बॉईल कर लेने से गोभी के अंदर के जो भी कीड़े होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं और गोभी भी हमारा थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाता है। तो अच्छे से इसे मिला देंगे और बिल्कुल बस दो मिनट के लिए हमें इसे पका लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे। उतनी ही देर में जो गोभी है वो सॉफ्ट हो जाएंगे और इसके अंदर जो छोटे मोटे कीड़े रहेंगे वो भी निकल जाएंगे। तो चलिए दो मिनट हो चुके हैं, गोभी जो है हमारा हल्का सा सॉफ्ट हो गया है, तो इससे ज़्यादा हम इसे नहीं पकाएंगे। इसी स्टेज पर गैस को ऑफ कर देंगे। अब इसे एक कंटेनर में हम छान कर अलग कर लेंगे। ये देखिए गोभी को मैंने छान लिया है, पानी अलग कर लिया है। अब इसे हम ठंडा होने देंगे। जब तक वो ठंडा हो रहा है एक मिक्सिंग बाउल लेंगे, उसमें हम डाल देंगे तीन टेबलस्पून मैदा, साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे तीन टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप उसकी जगह सिर्फ मैदे से भी इसे बना सकते हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच नमक डाल देंगे और आधी छोटी चम्मच हम इसमें काली मिर्च का पाउडर ऐड कर देंगे। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। और अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर नहीं है या फिर आप इसे नहीं डालना चाहते तो आप इसकी जगह थोड़ा सा फूड कलर भी यूज़ कर सकते हैं। जो रेस्टोरेंट वाले होते हैं, स्ट्रीट स्टाइल जो बनता है उसमें थोड़ा सा रेड फूड कलर का यूज़ किया जाता है। तो अच्छे से अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसका एक पेस्ट बना लेंगे। बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है। अगर आप चाहें तो इस पेस्ट में एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। तो चलिए अच्छे से मैंने पेस्ट बना लिया है, आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। तो इसी स्टेज पर अब हमने जो गोभी ठंडा करके रखा था वो सारा गोभी इसमें ऐड कर देंगे। अब गोभी को अच्छे से हम इस पेस्ट के साथ मिक्स करेंगे ताकि पूरी गोभी में इस पेस्ट की अच्छे से कोटिंग हो जाए, तभी gobhi Manchurian में बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आएगा। ये देखिए अच्छे से मैंने इसे मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं थोड़ा सा ये गीला गीला लग रहा होगा। तो इसके लिए हम ऊपर से अब डाल देंगे दो टेबलस्पून मैदा। इस तरीके से करने से आपका जो gobhi Manchurian है वो क्रिस्पी भी बनेगा और खाने में भी बहुत अच्छा लगेगा। तो मैदा डालने के बाद हल्का सा इस तरीके से थोड़ा सा डिप करते जाएंगे और एक एक गोभी को हम निकालते जाएंगे।
और इसके लास्ट में जो एंड में पेस्ट बच जाएगा उसको हमें यूज़ नहीं करना है, जो थोड़ा पानी पानी रहता है उसको हम फेंक देंगे। तो चलिए इसी तरीके से सारे गोभी को हम मैदे में अच्छे से डिप कर करके निकाल लेंगे। इसे गोभी सूखी सूखी रहती है, मैदा भी उसके ऊपर ज़्यादा नहीं रहता और पेस्ट भी नहीं रहता, तो ये बहुत ही ज़्यादा क्रंची बनता है। तो अब एक कढ़ाई को गर्म कर लेंगे ऑयल डाल के, उसके बाद एक एक करके हम सारे गोभी इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक के हमें इसे फ्राई करना है। स्टार्टिंग में चम्मच नहीं चलाएंगे क्योंकि ये हल्का हल्का गीला है तो चिपकने लगेगा आपके स्पून पे। तो जब ये थोड़ा सा पक जाए उसके बाद हम धीरे धीरे करके इसे स्पून से चलाते जाएंगे और अच्छे से हम इसे गोल्डन ब्राउन होने देंगे। कुछ ही देर में आप देख सकते हैं गोभी जो है अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और आप देख सकते हैं इसके ऊपर बहुत ज़्यादा कोटिंग दिखाई नहीं दे रही होगी मैदे की, तो इसलिए गोभी जो है अच्छे से क्रंची भी बनते हैं। और इस गोभी को हमें फुल फ्लेम पर फ्राई करना है, फ्लेम को मीडियम या फिर लो नहीं करना, जैसे हम पकौड़े वगैरह फ्राई करते हैं उसी तरीके से हमें इसे फ्राई करना है और ये बहुत ही जल्दी से फ्राई हो जाते हैं। तो चलिए गोभी को अब हम निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं बहुत बढ़िया सा सुनहरा कलर इसमें आ चुका है। तो एक प्लेट में निकाल लेंगे, चाहे तो आप टिश्यू पेपर या किचन टॉवल पे भी निकाल सकते हैं, उससे एक्स्ट्रा ऑयल जो है निकल जाएगा। अब इसी तरीके से बाकी की बची हुई गोभी को भी हम कढ़ाई में डाल के अच्छे से सुनहरा होने तक के लिए फ्राई कर लेंगे। ठंड के मौसम में इस तरीके से गर्मा गर्म gobhi Manchurian बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा अगर आपने आज तक इसे नहीं बनाया है। तो चलिए सारे गोभी को मैंने यहाँ पे फ्राई कर लिया है। आप देख सकते हैं ये अंदर से कितने सॉफ्ट बने हैं। इस गोभी के पकौड़ों को आप ऐसे ही चाय के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं। साथ ही ये क्रिस्पी भी हैं, एक बार आवाज़ सुनिए आप। तो गोभी के पकौड़े बिल्कुल रेडी हैं। अब सॉस के लिए मैंने यहाँ पे एक प्याज, दो हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा और छः से सात लहसुन की कलियाँ ली थी, जिसको मैंने छोटा छोटा काट लिया है। साथ ही मैंने स्प्रिंग अनियन लिया था, जिसके वाइट और ग्रीन पार्ट को भी मैंने अलग अलग काटा है और एक कैप्सिकम लिया था, उसको भी मैंने छोटा छोटा कट कर लिया है। अब एक बोल लेंगे, उसमें हम डाल देंगे एक टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर और उसमें दो टेबल स्पून पानी डालकर इसका एक बढ़िया सा पेस्ट बना लेंगे। इसमें लम्स बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए। उसको साइड में रखेंगे। उसके बाद एक पैन में हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच ऑयल। ऑयल के थोड़ा सा गर्म होने के बाद हम इसमें हरी मिर्च, अदरक और लहसुन डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को हम जल्दी से फ्राई कर लेंगे। सारी चीज़ों को हमें फुल फ्लेम पर फ्राई करना है, तभी इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है और चाइनीज़ चीज़ें जो हैं वो हमेशा फुल फ्लेम पर फ्राई होती हैं। तो उसके फ्राई हो जाने के बाद हम इसमें स्प्रिंग अनियन का वाइट पार्ट, अनियन और कैप्सिकम को ऐड कर देंगे और इसे भी हम थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे। कुछ देर के बाद जैसे ही शिमला मिर्च और प्याज थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे, हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच रेड चिली सॉस, एक चम्मच हम इसमें डाल देंगे ग्रीन चिली सॉस और साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच सोया सॉस। यहाँ पर मैंने डार्क सोया सॉस का यूज़ किया है। साथ ही हम इसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच टोमेटो केचप। टोमेटो केचप आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। सारे सॉस को अब अच्छे से हम मिला लेंगे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक आप थोड़ा सा हिसाब से ऐड करिएगा, क्योंकि जो हमने सॉस डाला है उसमें भी थोड़ा थोड़ा सा नमक होता है, तो कहीं ऐसा ना हो कि नमक थोड़ा ज़्यादा हो जाए। उसके बाद हम इसमें एक कप पानी डाल देंगे ताकि इसकी ग्रेवी बने।
क्योंकि जब gobhi manchurian में हल्की सी ग्रेवी होती है तो खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। पानी में एक बार उबाल आने देंगे और जैसे ही पानी बॉईल हो जाएगा, हमने जो कॉर्नफ्लावर का पेस्ट बना करके रखा था वो इसमें ऐड कर देंगे। अच्छे से इसे पका लेंगे एक दो मिनट के लिए। जैसे ही कॉर्नफ्लावर हमारा पक जाएगा, आप देख सकते हैं पेस्ट भी थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा और इसमें एक हल्की सी शाइनिंग भी आपको दिखाई देगी। तो वापस से हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। हमारा ग्रेवी बिल्कुल रेडी है। इसी स्टेज पर हमने जो गोभी फ्राई करके रखी थी वो सारी इसमें ऐड कर देंगे। मिला देंगे इसे अच्छे से और पूरे सॉस के साथ गोभी को हम अच्छे से कोट कर लेंगे। मैंने इस मंचूरियन के लिए सिर्फ हरी शिमला मिर्च का यूज़ किया है। आप चाहें तो रेड या फिर येलो कैप्सिकम भी इसमें डाल सकते हैं। अपनी चॉइस के हिसाब से आप इसे थोड़ा मोड़ा इधर उधर कर सकते हैं। तो चलिए अच्छे से मैंने गोभी को मिक्स कर दिया है। अब लास्ट में मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। यहाँ पे मैंने इसे कलर के लिए यूज़ किया है। ऐसा करने से आपका जो मंचूरियन है एकदम स्ट्रीट स्टाइल आपको दिखाई देगा। आप चाहें तो यहाँ पे एक पिंच रेड फूड कलर लेकर उसे पानी में घोल करके ऐड कर सकते हैं। उससे भी बहुत ही बढ़िया सा कलर आता है। जैसा आप चाहें वैसा कर सकते हैं। तो लास्ट में अब हम इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ मुट्ठी भर स्प्रिंग अनियन। इसे हरा प्याज या फिर प्याज भाजी भी कहा जाता है। इसके डालने से मंचूरियन में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, साथ ही देखने में भी कलरफुल दिखाई देता है। और हमने जो कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाला था उसकी वजह से आप देख सकते हैं मंचूरियन में एक बढ़िया सा कलर आ गया है। तो गर्मा गर्म मंचूरियन हमारा बन करके बिल्कुल रेडी है। इसे सर्व करने के लिए एक प्लेट में हम निकाल देंगे और आप देख सकते हैं इसका जो कलर है और टेक्सचर है एकदम आपको रेस्टोरेंट स्टाइल, स्ट्रीट स्टाइल दिखाई दे रहा होगा। और यकीन मानिए इसका जो टेस्ट है वो उतना ही अच्छा है। तो ऊपर से हम थोड़ा सा स्प्रिंग अनियन डालकर इसे गार्निश कर देंगे। तो लीजिए गर्मा गर्म gobhi manchurian बन करके बिल्कुल तैयार है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कैसी बनी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।